Tarikh is brought to you by Sportsbet.
नमस्कार, मैं हूं सौरभ और आप देख रहे हैं हमारा स्पेशल प्रोग्राम तारीख। इसमें आपको सुनाते हैं उस तारीख से जुड़े इंटरनेशनल किस्से। आज 8 मार्च है और इस तारीख का ताल्लुक है एक विमान के हवा में गुम हो जाने से। हालांकि हवाई हादसे किसी भी अन्य हादसों के मुकाबले काफ़ी दुर्लभ हैं, लेकिन खुदा न खास्ता जब भी ये होते हैं सुर्खियां बन जाते हैं। इसीलिए ही तो तारीख में आज से पहले भी हम दो हवाई हादसे ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। एक जिसमें पायलट की सूझबूझ से सारे यात्री बच गए, दूसरा जिसमें पायलट की कई गलतियों के चलते जितने यात्री विमान में थे उससे भी ज़्यादा मौतें हो गईं। इसके अलावा हमने पाकिस्तान में हुए एक विमान अपहरण को भी तारीख में कवर किया है। इन सभी वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मगर आज हम बात करेंगे एक अजीब से विमान हादसे की, जिसमें विमान और उसमें बैठे दो सौ उनतालीस यात्रियों का क्या हुआ आज तक नहीं पता चला है। किसी विमान का ऐसे हवा में गुम हो जाना इसलिए आश्चर्यचकित करता है क्योंकि एयर ट्रैफिक कंट्रोल से लेकर ब्लैक बॉक्स और कॉकपिट रिकॉर्डिंग तक ऐसी दसियों चीजें हैं जिसके चलते विमान ऐसे अचानक गायब ही नहीं हो सकता, और हो भी जाए तो हमेशा के लिए लुप्त नहीं रह सकता। मगर ऐसा हुआ मलेशियन एयरलाइंस की फ़्लाइट 370 के साथ। 8 मार्च 2014 मलेशियन एयरलाइंस की फ़्लाइट संख्या 370 मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर से बीजिंग के लिए उड़ी, ठीक सुबह बारह बजकर बयालीस मिनट पर, मतलब मध्य रात्रि को बीते हुए लगभग पौना घंटा हो चुका था। केबिन में 10 फ़्लाइट अटेंडेंट थीं, सभी मलेशियाई मूल की। 227 यात्रियों में से अधिकांश चीनी यात्री थे, 38 मलेशियाई थे। फ़्लाइट में कुछ अन्य देशों के भी इक्का दुक्का नागरिक यात्रा कर रहे थे। जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है उसी हिसाब से फर्स्ट ऑफिसर फारिक जहाज उड़ा रहे थे और कैप्टन ज़ाहरी आलम शाह ने रेडियो कम्युनिकेशन संभाल रखा था। ज़ाहिरी की बातें थोड़ा असामान्य थीं, जैसे एक बजकर एक मिनट पर उन्होंने कहा कि वो पैंतीस हज़ार फीट की ऊंचाई पर पहुंच गए हैं, जबकि स्टैंडर्ड ये है कि आपको किसी ऊंचाई पर पहुंचने पर नहीं, उस ऊंचाई से हटने पर रिपोर्ट करना होता है। एक बजकर आठ मिनट पर फ्लाइट ने मलेशियाई समुद्र तट को पार किया और वियतनाम की दिशा में जाने लगा। ज़ाहिरी ने फिर से विमान का स्तर पैंतीस हज़ार फीट बताया। 11 मिनट बाद कुआलालंपुर के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने इस फ्लाइट के क्रू मेंबर्स के लिए एक संदेश प्रसारित किया। मलेशियन तीन सात शून्य हो ची मिन एक दो शून्य दशमलव नौ से संपर्क करें, शुभ रात्रि। ज़ाहिरी ने उत्तर दिया, शुभ रात्रि मलेशियन तीन सात शून्य। ये एम एच तीन सत्तर फ्लाइट में से आई आखिरी आवाज थी। इसके बाद कई जोन्स के कई हवाई अड्डों के ग्राउंड स्टाफ ने कई बार इस फ्लाइट से संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। विमान गायब हो चुका था हमेशा हमेशा के लिए। मलेशियाई वायुसेना के आंकड़ों से पता चला कि जैसे ही MH370 रडार से गायब हुआ वो तेजी से दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर मुड़ गया। इसके बाद वो मलय प्रायद्वीप के ऊपर से उड़ा, फिर पेनांग द्वीप के चारों ओर घूमने के बाद वहां से उत्तर पश्चिम दिशा की ओर मुड़ा और अंत में अंडमान सागर को पार कर चुकने के बाद रडार की रेंज से ओझल हो गया। इसके पूरे रूट का अध्ययन करने के बाद विशेषज्ञों ने पाया कि ये अपहरण का मामला नहीं हो सकता था, ना ही ये एक्सीडेंट या पायलट की आत्महत्या करने का मामला हो सकता था। मलेशिया की सरकार ने क्रू और यात्रियों का बैकग्राउंड चेक भी करवाया था, उसमें भी कोई आशंकित करने वाली चीज नहीं पाई गई थी। हालांकि कुछ सोर्सेस के अनुसार कैप्टन जाहिरी का हाल ही में तलाक हुआ था और उनके साथ कई और घरेलू दिक्कतें भी चल रही थीं। यूं इन सोर्सेस का मानना था कि शायद प्लेन का Crash होना कैप्टन जाहिरी की आत्महत्या का कोलेटरल डैमेज था। आश्चर्य की बात यह थी कि अपने रूट से भटकने के बाद पूरे समय तक प्लेन ऑटो पायलट मोड में था। मतलब इसे ऐसे समझा जा सकता है कि छह घंटों तक प्लेन को कोई इंसान नहीं चला रहा था और बाद में भी ये हिंद महासागर में किसी हादसे की वजह से नहीं, ईंधन खत्म हो जाने के चलते Crash हुआ था। हालांकि उसका शुरुआत में तेजी से दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर मुड़ना पूरी तरह मानवीय घटना थी। मतलब ये एक ऐसी चीज थी जो पायलट या फर्स्ट ऑफिसर में से ही किसी एक के द्वारा अंजाम दी जा सकती थी। प्रारंभिक खोज साउथ चाइना सी पर केंद्रित की गई, लेकिन सात अलग-अलग देशों में चौंतीस समुद्री जहाजों, अट्ठाईस विमानों और कुछ सैटेलाइटों को खोज में लगा चुकने के बावजूद कहीं भी कुछ नहीं मिला। बाद में रूट के बारे में सही-सही जानकारी मिलने के उपरांत खोज के प्रयास मलक्का की जलसंधि और अंडमान सागर पर केंद्रित हो गए। पंद्रह मार्च को सैटेलाइट ट्रांसमिशन के सिग्नल से कुछ और जानकारियां पता चली, जिसके बाद खोज को और इलाकों में फैला दिया गया। संभावित Crash साइट के सबसे नजदीक कोई बड़ा देश था तो वो ऑस्ट्रेलिया था, इसलिए बाद में उसने ही इस खोजबीन के बड़े भाग की जिम्मेवारी ली। फ़्लाइट MH370 की खोज दुनिया की सबसे महंगी मरीन सर्च हो चुकी थी, लेकिन फिर भी 2015 तक मलबे का एक टुकड़ा, एक भी टुकड़ा नहीं मिल पाया था। एक सवाल जो सबके मन में आया कि क्या विमान Time Travel पर निकल गया? फिर उनतीस जुलाई 2015 को रियूनियन नाम के फ्रांसीसी द्वीप के एक समुद्र तट पर राइट विंग फ्लेप्रन मिला। आसान भाषा में कहें तो विमान का एक छोटा सा हिस्सा मिला। इसके अगले डेढ़ साल के भीतर तंजानिया, मोजाम्बिक, दक्षिण अफ्रीका, मेडागास्कर और मॉरिशस के तटों पर मलबे के 26 और टुकड़े मिले। इन 27 टुकड़ों में से तीन को काफी हद तक निश्चित रूप से फ़्लाइट 370 का माना गया। इन टुकड़ों के मिलने से उन कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज पर भी विराम लगा जिनके अनुसार ये विमान उड़ते उड़ते किसी दूसरे डायमेंशन में चला गया या Time Travel पर निकल पड़ा था। कुछ थ्योरीज तो इतनी वियर्ड थी कि कहती थी आकाश के बीच में एक वॉर्म होल है विमान उसमें घुसकर ब्रह्मांड के किसी दूसरे छोर में पहुंच गया था। हालांकि इन सभी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में से किसी में भी Bermuda Triangle का जिक्र नहीं था, क्योंकि शायद इन थ्योरीज को बनाने वालों और इन पर विश्वास करने वालों को जियोग्राफी का पूरा ज्ञान था। इसके अलावा रियूनियन वाले विंग फ्लैपेरन और तंजानिया में पाए गए दाएं विंग फ्लैप के टुकड़ों का अध्ययन करने से यह भी पता चला कि विमान नियंत्रित तरीके से नहीं उतर रहा था। मतलब ये कि प्लेन की वाटर लैंडिंग या पानी में लैंडिंग के सायस प्रयास नहीं किए गए थे। इन मलबे के टुकड़ों के मिलने के बाद खोज को हिंद महासागर वाले एरिया में फोकस कर दिया गया था। अंततः मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया और चीन की सरकारों ने जनवरी 2017 में MH370 की खोज बंद कर दी। हालांकि एक अमेरिकी कंपनी ओशियन इन्फिनिटी मई 2017 तक खोज जारी रखे हुए थी। जुलाई 2018 में मलेशियाई सरकार ने लापता हुए MH370 पर अपनी अंतिम रिपोर्ट जारी की। इसमें किसी टेक्निकल खराबी की आशंका को असंभव मानकर खारिज कर दिया गया था और संभावना व्यक्त की गई थी कि विमान के रूट में बदलाव मानवीय कारणों के चलते हुआ था। मतलब ये कि दुर्घटना खुद से नहीं किसी मैनुअल इनपुट के चलते हुई थी। लेकिन जांच से ये निर्धारित नहीं हो पाया कि फ़्लाइट 370 आखिर अचानक से गायब क्यों हो गया था। हालांकि MH370 से लापता होने को लेकर इन सालों में काफ़ी स्पष्टता आई है और उस रात जो कुछ भी हुआ उसमें से अधिकांश चीज़ों को समझना संभव हो पाया है। लेकिन कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर और फ़्लाइट डेटा रिकॉर्डर के आज तक ना मिल पाने के चलते जितने सवालों के उत्तर मिले हैं उससे ज़्यादा अनुत्तरित हैं। अब एक बात यह कि क्या छुपा रहा था मलेशिया। विमान के गायब होने के एक हफ्ते के भीतर दी वॉल स्ट्रीट जर्नल ने सैटेलाइट ट्रांसमिशन के बारे में पहली रिपोर्ट प्रकाशित की, जिसके जिसमें संकेत दिया गया था कि हवाई जहाज के ग्राउंड स्टाफ से कनेक्शन टूट चुकने के बाद भी वो कई घंटों तक उड़ता रहा था। मलेशियाई अधिकारियों ने बाद में ये बातें स्वीकार की थी, लेकिन दिक्कत ये थी कि मलेशिया और वहां के अधिकारी जांच में बाकी देशों की पूरी तरह सहायता नहीं कर रहे थे। यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और संयुक्त राज्य अमेरिका से भेजे गए जांचकर्ताओं और खोजकर्ताओं के एक दल का मानना था कि मलेशिया बहुत कुछ जानता है और वो छुपा रहा है। इसी के चलते प्रारंभिक खोज साउथ चाइना सी पर केंद्रित थी, जहां कुछ नहीं मिला और जब तक सही जगह खोज शुरू हुई तब तक महत्वपूर्ण शुरुआती समय निकल चुका था। इसी सबको लेकर 24 मार्च को मलेशियाई प्रधानमंत्री नजीब रजाक ने घोषणा भी की। वो बोले, अंतिम सिग्नल्स और इनमारसैट ट्रांसमिशन का विश्लेषण करके और UK air accidents investigation branch AAIB की जांच से निष्कर्ष निकला है कि फ़्लाइट हिंद महासागर के रिमोट एरिया में दुर्घटनाग्रस्त हुई है। ये रिमोट एरिया ऑस्ट्रेलिया से 27 किलोमीटर दूर दक्षिण पश्चिम में पर स्थित है। दी अटलांटिक नाम की एक अमेरिकी न्यूज़ मैगजीन के अनुसार अगर मलेशियाई अधिकारी सच्चाई को तुरंत बता देते तो शायद मलबा मिल जाता और इसका इस्तेमाल हवाई जहाज के अनुमानित स्थान की पहचान करने के लिए किया जा सकता था। ब्लैक बॉक्स बरामद हो सकते थे। उस वक्त मलेशिया के कार्यवाहक परिवहन मंत्री हिशामुद्दीन हुसैन ने कहा, हमारी सरकार ने फ़्लाइट से जुड़ी सारी जानकारियां सार्वजनिक नहीं की हैं, लेकिन हम कुछ भी छिपा नहीं रहे हैं, हम बस निर्धारित प्रक्रिया का पालन कर रहे हैं। विमान में सवार चीनी यात्रियों के परिवार भी मलेशिया के इस रवैये से नाराज थे। वो नाराज तो थे ही और उनका नाराज होना जायज़ भी था, लेकिन चीन की सरकार भी इस सबसे नाराज थी। और यूं हमारा यकीन है कि कोविड नाइन्टीन को लेकर चीन का जो रवैया रहा था, कम से कम शुरुआत में, उसे देख चुकने के बाद अब आपने चीन की इस नाराजगी में एक आयरनी जरूर खोज निकाली होगी। आज की तारीख में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे नई तारीख के साथ, नए किस्सों के साथ और नए किरदारों के साथ। आप देखते रहिए The Lallantop.